Hello students, welcome on nobelinstitute। मेरा नाम हिमांशु श्रीवास्तव है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो फर्स्ट चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा था उसी के कुछ एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस जो कि हमारे अपकमिंग एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने कर रखा है, उसी के आगे कुछ और क्वेश्चंस हम लोग करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज का पहला क्वेश्चन हम लोग डील करने जा रहे हैं। ये पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन होपफुली विजिबल होगा। क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखें आप जरा। A given charge is situated at a certain distance from an electric dipole in the end on position, experience a force F. तो आप एक इलेक्ट्रिक डाइपोल बना लें कि सर ये इलेक्ट्रिक डाइपोल है, माइनस क्यू एंड ये प्लस क्यू। अब इससे एक एंड ऑन पोजीशन पे, यानी यहाँ पे कहीं पे कोई एक पार्टिकल है, कोई एक चार्ज पार्टिकल है जिसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है। ये फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना है, एफ है। तो ये कोई पॉइंट ए है, लेट अस से ये इनका मिडिल पॉइंट है, ये एल है, ये एल है, और यहाँ से ये दूरी जो है वो एक्स है। अब ये एक्स है, फोर्स एफ है। If the distance of charge is double, charge का डिस्टेंस अगर डबल कर दिया जाए तो सबसे पहले आप समझें कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड ही पूछा गया है या फोर्स पूछा गया है, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसके लिए फॉर्मूला होता है two K P upon X cube. तो आप समझिए कि force directly proportional to electric field और ये directly proportional to X cube है। अब इनके बीच का डिस्टेंस अगर डबल हो जाएगा, इनके बीच का डिस्टेंस अगर डबल हो जाएगा तो अब आप समझिए कि डिस्टेंस डबल हो जाने से, डिस्टेंस डबल हो जाने से अब होगा क्या कि फोर्स जो है वो वन बाई एट हो जाएगा, क्योंकि फोर्स जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल एक्स क्यूब है। तो टू का क्यूब मीन्स कितना हो गया, एट। तो डिस्टेंस डबल हो जाएगा तो फोर्स वन बाई एट हो जाएगा, इसलिए करेक्ट ऑप्शन जो है वो डी ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो करेक्ट आंसर है वो कौन, क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है electric dipole consisting of two opposite charge. ये चार्ज है, ये चार्ज है इसके पास, और two into ten to the power minus six microcoulomb या ten to the power minus six coulomb है, is separated by a distance three centimetre, is placed an electric field, this one the maximum torque आपको पूछा गया है कि मैक्सिमम टॉर्क क्या होगा। तो मैक्सिमम टॉर्क जो होता है वो पी ई होता है, पी ई साइन थीटा होता है टॉर्क। मैक्सिमम के लिए साइन थीटा की वैल्यू वन हो जाती है, पी ई होता है। और पी की वैल्यू क्या होती है, Q into two L. Two L क्या है, उनके बीच की दूरी है।
बस इसी को आपको क्या कर लेना है, सॉल्व कर लेना है। तो क्यू कितना है, two into ten to the power minus six, और उनके बीच का डिस्टेंस आप देख पा रहे हो थ्री सेंटीमीटर है। तो थ्री सेंटीमीटर का मतलब ये हो गया कि three into ten to the power minus two centimetre है। और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, इलेक्ट्रिक फील्ड है two into ten to the power five, two into ten to the power five, ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा। अब इसी को हमें सॉल्व कर लेना है। आप देखें दो तीन और दो कितना हो जाएगा, छः और दो बारह हो जाएगा। Ten to the power minus six और माइनस टू माइनस एट हो गया, और ये फाइव है तो ten to the power minus three हो जाएगा, यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन टू आपके पास न्यूटन मीटर का हो जाएगा, या twelve into ten to the power minus three newton metre हो जाएगा। टॉर्क की यूनिट क्या होती है, न्यूटन मीटर होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास बी ऑप्शन आपके पास यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है are at a distance of one angstrom, the moment of this dipole. देखो मोमेंट के लिए आपको पता होना चाहिए Q into two L है और टू एल जो है उनके बीच की दूरी है। Q कितना है, चार्ज पार्टिकल one point six into ten to the power minus nineteen, और उनके बीच की दूरी कितनी है, वन एंगस्ट्रॉम है। वन एंगस्ट्रॉम का मतलब one into ten to the power minus ten, तो ये आपके पास हो गया one point six into ten to the power minus twenty nine, और इसका जो यूनिट हो जाता है वो कुलाम मीटर हो जाता है, ठीक है। तो ये P आपके पास इस तरह से, यानी डाइपोल मोमेंट ये हो गया one point six into ten to the power minus twenty nine, ठीक है। यूनिट आपको कुलाम मीटर में ही बोला गया है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेक्ट्रिक चार्ज Q, Q और minus Q, two Q are placed at the corner of equilateral triangle A, B and C, ठीक है, ऑफ साइड एल। आप देखो समझो इस बात को कि मान के चलते हैं ये हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है ए, बी एंड सी, और यहाँ पर हमारे पास चार्ज पार्टिकल रखा गया है, एक पर रखा गया है प्लस क्यू, दूसरे पे भी प्लस क्यू और तीसरे वाले पे माइनस टू क्यू रखा गया है। आगे पढ़ते हैं सवाल, the magnitude of electric dipole moment, dipole moment आपसे पूछा गया है, तो आपको क्या करना है, इस माइनस टू क्यू को आप इसको माइनस क्यू और माइनस क्यू समझकर सॉल्व करिए।
अब आप देखें इनके बीच का एंगल कितना है, 60, 60 और 60, क्योंकि क्या है ये, क्या है ये सिस्टम, ये समबाहु त्रिभुज है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। कैसा है ये? समबाहु त्रिभुज है, इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो अब देखिए सबसे पहले आप ये समझिए कि जो डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन होता है वो माइनस से प्लस होता है। एक प्लस और एक माइनस मिलके किधर की तरफ डायरेक्शन बनाएंगे, मिलकर किधर की तरफ डायरेक्शन बनाएंगे, ये डायरेक्शन बनाएंगे इधर की तरफ, ये पी हो गया। और ये भी किधर मिलकर डायरेक्शन बनाएंगे, ये भी इधर माइनस से प्लस की तरफ, ये पी हो गया। अब दो वेक्टर का जो रिजल्टेंट होता है वो रिजल्टेंट क्या होता है पता है आपको? ये होता है A square plus B square plus two A B cos theta. तो ये हो गया P square P square two P into P और कॉस सिक्सटी हो गया है ना, और कॉस सिक्सटी को अपन कितना कहते हैं, वन बाई टू कहते हैं। तो आप देखिए टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना, और ये बन गया पी स्क्वायर पी स्क्वायर और पी स्क्वायर, तो थ्री पी स्क्वायर हो गया ना, तो ये हो गया पी रूट थ्री, ये हो जाएगा रिजल्टेंट पी रूट थ्री। और पी कितना होता है, पी होता है क्यू इंटू इनके बीच की दूरी, और इनके बीच की दूरी मान लीजिए एल है, तो Q into L root three, ये अपने पास आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट जवाब हो गया root three Q into L, ये हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 44 का करेक्ट आंसर क्या होने जा रहा है, सी ऑप्शन होने जा रहा है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the electric dipole moment of the system. बिल्कुल सेम सवाल है, बट इस बार ट्रायंगल बदल चुका है। तो ये माइनस टू क्यू लिखा हुआ है ना, तो इस माइनस टू क्यू को आप माइनस क्यू और माइनस क्यू बोल दो आप। डायरेक्शन माइनस से प्लस की तरफ, तो एक डाइपोल मोमेंट इधर की तरफ डायरेक्शन हो गया, एक डाइपोल मोमेंट इधर की तरफ हो गया। और अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं, दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं, एक इधर की तरफ P है और दूसरा भी इधर की तरफ P है, तो रिजल्टेंट जो होगा वो हो जाएगा P रूट टू। रिजल्टेंट कितना हो जाएगा, P रूट टू। और P की वैल्यू कितनी है, Q इंटू इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी कितनी है, A, तो Q A into root two, तो Q A into root two correct जवाब हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। ठीक है, बिल्कुल आराम से जो आपको कॉन्सेप्ट पता है वही कॉन्सेप्ट इंप्लीमेंट कर दो बस, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
टू चार्ज 25 और minus twenty five ten to the power minus nine दोनों में लगा हुआ है। Placed at six metre apart, find the electric field intensity ratio at point four metre from the centre of the electric dipole, axial line पर और इक्विटोरियल लाइन पर। ध्यान से देखें आप जरा इस क्वेश्चन को, ठीक है। क्वेश्चन अगर हम लोग ध्यान से देखें तो पहला केस ये है, ये Q है माइनस का और ये Q है प्लस का, ठीक है। इनके बीच की दूरी जो है वो सिक्स मीटर है, इनके बीच की दूरी सिक्स मीटर है। ऑब्वियस सी बात है ये सेंटर हो गया। अब इस सेंटर से, अब इस सेंटर से, सेंटर से, इस सेंटर से थ्री मीटर की दूरी पर, सेंटर से सॉरी फोर मीटर की दूरी पर, कितना मीटर? फोर मीटर की दूरी पर ये पॉइंट है। मान लेते हैं ये हो गया ई ए, ये पॉइंट ए नाम दे दिया। ये दूरी कितनी हो गई? वन मीटर। यहाँ से यहाँ की दूरी कितनी हो जाएगी? One metre. ए पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा? ए पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा? ध्यान दे जरा। ए पर इलेक्ट्रिक फील्ड के क्यू, पहले की दूरी कितनी है? वन बाई आर स्क्वायर, और दूसरे की दूरी कितनी है? वन बाई सेवन स्क्वायर। भाई इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, एक बार मैं लिख दूं, के क्यू अपॉन आर स्क्वायर होता है। तो के क्यू अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है, के Q upon one by R square हो गया, के Q one by R square. तो पहले के लिए आर वन मीटर है और दूसरे के लिए आर सेवन है, तो वन बाई वन का स्क्वायर और वन बाई सेवन का स्क्वायर। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, के क्यू सेवन का स्क्वायर यानी फोर्टी नाइन हो गया, तो ये इधर जाकर forty eight upon forty nine हो गया। ये हो गया ई ए, ये हो गया एक्सियल पे, ठीक है ना, एक्सियल लाइन पे। अब अगर इक्विटोरियल लाइन होगा तो ध्यान से देखिए दूसरा केस कि अगर इक्विटोरियल लाइन है, यानी ये माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है, ठीक है, ये छः है, तो ये थ्री मीटर हो जाएगा और ये थ्री मीटर हो जाएगा, और यहाँ से फोर मीटर, यहाँ से कितनी मीटर पे, फोर मीटर पे।
यहाँ पे ये फोर मीटर है। तो ऑब्वियस सी बात है, ये भी फाइव मीटर हो जाएगा, ये भी फाइव मीटर। इस पॉइंट पर आपको क्या बताना है? इस पॉइंट पर आपको बताना है इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की इंटेंसिटी। तो ऑब्वियस सी बात है, ये माइनस वाला है तो इस, ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइंस इधर की तरफ़ होंगी, ये प्लस वाला है तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइंस इधर की तरफ़ होंगी। ठीक है? अच्छा इनके बीच का एंगल कितना हो जाएगा? इनके बीच का एंगल जो है वो ये ये एंगल ये चार है, ये पाँच है तो ये फिफ्टी थ्री होगा। ये एंगल भी कितना होगा? फिफ्टी थ्री होगा। या थीटा होगा, थीटा कर लो आप इसको। थीटा कर लो, थीटा की वैल्यू फिफ्टी थ्री है, ये बात याद रखना आप। ये थीटा, ये भी थीटा। तो ये भी थीटा हो गया और ये भी थीटा हो गया। तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की इंटेंसिटी अगर इधर ई है तो इधर भी क्या होगा? ई। तो यहाँ पे बी पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा वो हो जाएगा टू ई कॉस थीटा। कितना हो जाएगा? टू ई कॉस थीटा। बाकी आप समझ रहे हो कि इधर का ही कंपोनेंट मिलेगा, ये वर्टिकल वाला कंपोनेंट कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये हो जाएगा two K Q upon R square. Q Q Q का मतलब क्या हो गया? क्यू का मतलब क्या हो गया? क्यू ही रहने दो आप, अपॉन आर स्क्वायर. आर का मतलब कितना हो गया? फाइव का स्क्वायर। कॉस थीटा कितना हो जाएगा? कॉस थीटा हो जाएगा three by five, three by five. ठीक है, अब आप इसी को देख लो आप, तो ये कितना हो गया? ये six K Q upon one twenty five हो जाएगा। ये हो जाएगा ई बी। तो अगर हमें ई ए और ई बी का रेशियो निकालना है तो के क्यू के क्यू तो गायब हो हो जाएगा, बस सॉल्व कर ले आप उसके लिए। किसके लिए? पहले में है forty eight upon forty nine और दूसरे में है six upon one twenty five. तो ये सिक्स जो है वो कैंसिल होगा आठ बार, तो ये ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा one twenty five into eight और ये फोर्टी नाइन। तो एक सौ पच्चीस और आठ को मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा? एक हज़ार और ये उनचास। तो ई ए यानी एक्सियल पे, ई बी यानी इक्विटोरियल पे जो रेशियो हो जाएगा वो थाउजेंड अपॉन फोर्टी नाइन हो जाएगा। और थाउजेंड अपॉन फोर्टी नाइन कहाँ पर है आपके पास? ये ए वाले ऑप्शन, तो थाउजेंड अपॉन फोर्टी नाइन ये हमारे पास इस तरह से आंसर हो, ठीक है। तो ये करेक्ट आंसर हमारे पास इस तरह से हो जाएगा। नेक्स्ट।
ये देखो आप, figure show the electric lines of forces emerging from a charge body. If the electric field at A and B are EA and EB respectively, and if the displacement between A and B is R, then देखो A पॉइंट पर और B पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बताना है। तो आप समझिए A पॉइंट पर लाइंस जो है वो क्लोजर हैं और B पॉइंट पर लाइन जो है वो वाइडर हैं, दूर दूर हैं। A पर लाइन पास पास है और B पर लाइन दूर दूर है। जब लाइन पास पास होंगी तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड पास पास होगा और जब लाइन दूर दूर होंगी तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कमज़ोर होगा। तो ई ए की वैल्यू ई बी की वैल्यू से बड़ी होने जा रही है। तो करेक्ट आंसर जो है वो पहला वाला हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर पहला वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला question, a few electric lines for a system of two charges Qn and Q2 fixed at two different position point on the axis. मतलब मैं आपको बता देता हूं कि ये किसी एक्सिस पर Q1 यहाँ पर है और Q2 यहाँ पर है, तो Q1 और Q2 के बारे में बताना है। तो सबसे पहले ये समझिए कि Q1 क्या है। Q1 पे नंबर ऑफ लाइंस क्या है, ज़्यादा है। Q1 पे नंबर ऑफ लाइंस देखो कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। मतलब Q1 पे अगर लाइन देखी जाए तो बारह तेरह लाइन्स हैं और Q2 पे देखा जाए तो तीन तीन छः दो आठ। तो Q1 के पास लाइन ज़्यादा है तो Q1 का मैग्नीट्यूड Q2 के मैग्नीट्यूड से ज़्यादा होगा। ठीक है, तो Q1 का मैग्नीट्यूड Q2 के मैग्नीट्यूड से ज़्यादा होगा। अच्छा, अब इक्विलिब्रियम पोजीशन भी बताना है, ऐसा पॉइंट ढूंढना है जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो हो जाए। तो अगर आपको याद आ रहा हो, दो पॉइंट है, ऑब्वियस सी बात है ये प्लस चार्ज होगा और ये माइनस चार्ज होगा, क्योंकि यहाँ से लाइन निकल रही है और यहाँ पर लाइन आ रही है। तो एक प्लस चार्ज है और एक माइनस चार्ज है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इनके बीच में नहीं होगा, इनके अगल बगल होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो जो है वो उनके बीच में जीरो नहीं होगा, वो बगल में जीरो होगा। मगर किसके क्लोजर होगा? जो चार्जर स्मॉलर होगा। तो यहाँ पे चार्जर कौन स्मॉलर है? Q2 स्मॉलर है। तो यहाँ पे कहीं पे, यहाँ पे किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। ठीक है, तो अब देखो पहला ऑप्शन तो सही है, At a finite distance to the left of Q1, left of Q1 इधर की तरफ नहीं, तो ये वाला गलत हो गया। At a finite distance to the right of Q2, right of Q2 पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, जी सही है ये बात। तो वन और फोर सही है, वन और फोर सही होने का मतलब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। वन और फोर सही है तो करेक्ट आंसर चार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, बात करते हैं। ये क्वेश्चन देखें आप जरा, अगेन ये क्वेश्चन लाइन से रिलेटेड है। ए बी सी, ए पर लाइन और सी पर लाइन बराबर ही हैं। ए के पास जितनी लाइंस है सी के पास ही उतनी लाइंस है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड बराबर होगा। बी के पास जो लाइंस हैं वो दूर दूर हैं, तो इसका मतलब बी पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, बी पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कमजोर होगा। तो ई ए और ई सी बराबर है, बट ई बी से वो वैल्यू बड़ी है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ई ए और ई सी बराबर है बट ये बी से बड़ी वैल्यू होने जा रही है। मेरे ख्याल से चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। अब हम लोग आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए, A charge particle is free to move in uniform electric field. It will travel. एक चार्ज पार्टिकल है वो फ्री है मूव करने के लिए, तो always along a line of forces, along a line of forces if initial velocity is zero. अगर यहाँ पर रख दें तो क्या होगा, ये आगे की तरफ बढ़ जाएगा। अगर वेलोसिटी जीरो रख दिया जाए तो इसी डायरेक्शन में ये आगे बढ़ जाएगा। तो दूसरा वाला ऑप्शन सही है। अच्छा, along, always along a line of force always नहीं होगा। जैसे मैं कहूँ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, अब मैं कोई चार्ज पार्टिकल को ऐसे फेंक दिया, तो ये चार्ज पार्टिकल इधर की तरफ जाएगा, तो अलोंग द लाइन कैसे हो गई, गलत बात हो गई। दूसरी बात, अगर मैं इधर फेंक दूँ तो, तो पहले ये इधर रिटार्ड होगा, फिर उसके बाद ऐसे जाएगा। तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन, तो सबसे सही आंसर क्या होगा, दूसरा वाला ऑप्शन हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, पचास का दूसरा वाला option. Next, a cylinder of radius R and length L is placed in uniform electric field. ये देखो, ये सिलेंडर रखा है बेटा, ये सिलेंडर रखा है और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा। The total flux for the surface of the cylinder is, अब देखो तीन सरफेस मान लेते हैं आपके पास है, एक सरफेस ये हो गया, एक सरफेस ये हो गया, इसका नाम वन हो गया, इसका नाम टू हो गया, और जो इसका सरकमफरेंस है उसको चलिए नाम दे देते हैं थ्री। तो जो नेट फ्लक्स होगा वो किसके बराबर होगा? फाइव वन, फाइव टू और फाइव थ्री। फाइव थ्री का सरफेस इलेक्ट्रिक फ्लक्स के पैरेलल है, तो इसका मतलब फाइव थ्री से कोई भी लाइन नहीं जाएगी, इसका मतलब ये वैल्यू हो गया जीरो। फाइव वन के लिए क्या होगा? फाइव वन के लिए होगा ई ए, मगर ई का डायरेक्शन ऐसे है और एरिया वेक्टर इसका ऐसे होगा, इस बार एरिया वेक्टर ऐसे होगा, तो यहाँ पे माइनस लिखना पड़ेगा, और यहाँ पे ई और ए एक ही डायरेक्शन में है तो प्लस, यहाँ ई इधर है, ए इधर है, ई इधर की डायरेक्शन में है, ए इधर की डायरेक्शन में है एरिया वेक्टर, तो इसलिए माइनस, ई और ए एक ही डायरेक्शन में है इसलिए प्लस, तो नेट आ जाएगा जीरो। करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? जीरो। यहाँ पे नेट फ्लक्स कितना हो जाएगा? जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। Electric charge Q is placed at the center of cube of side A, ठीक है, ए साइड पे है। Electric charge Q is placed at the center of cube of side A. ये आप देखें, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। Electric charge Q is placed at the centre of cube of side A, कोई साइड ए है उसके सेंटर पर है, ठीक है। The electric flux on one of its surface will be, one of its surface, अच्छा सॉरी सेंटर पे है, कहाँ पे है? सेंटर पे। Electric, electric charge Q is placed at the centre of a cube, centre of a cube, centre of a cube यहाँ पर है, ठीक है। तो टोटल फ्लक्स कितना निकलेगा? टोटल फ्लक्स, टोटल फ्लक्स कितना होगा? ये होगा क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। मगर क्वेश्चन टोटल फ्लक्स नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है the electric flux on one of its face, एक फेस से कितना होगा भाई, एक फेस से कितना होगा। ईच फेस से अगर बात करें तो ये हो जाएगा क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि छह फेस है तो ईच फेस, फेस के लिए सिक्स से डिवाइड कर लिया, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला सवाल, the total electric flux coming out of a unit positive charge put in air.
क्या होगा? टोटल फ्लक्स कितना होगा? टोटल फ्लक्स कितना हो जाएगा? हो जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट के इनवर्स के, ठीक है ना। यूनिट पॉजिटिव चार्ज, अच्छा यूनिट पॉजिटिव चार्ज पूछ रहा है तो क्यू की वैल्यू हो गई one upon epsilon naught, one upon epsilon naught का मतलब क्या हो गया? एप्सिलॉन इनवर्स, तो इसको आप एप्सिलॉन इनवर्स भी कह सकते हैं। अगला सवाल देखें, a charge Q is placed at the centre of the open end of the hemispherical vessel, open end of the hemispherical vessel, open end, ये हमारे पास ओपन एंड है, ठीक है, ये ओपन एंड है भाई हेमिस्फीयर, ठीक है, ये ओपन एंड है हेमिस्फीयर का, इसके ऊपर रखा हुआ। अच्छा, इसके ऊपर एक अगर आप इमेजिनरी, इसके ऊपर एक आपने इमेजिनरी रख दिया, क्या इमेजिनरी रख दिया जाए, इसके ऊपर अगर आपने इमेजिनरी रख दें आप एक हेमिस्फीयर, इमेजिनरी, इमेजिनरी हेमिस्फीयर रख दिया, अब क्या होगा? अब टोटल हो जाएगा, अब टोटल हो जाएगा Q upon epsilon naught, but केवल इसकी वजह से कितना होगा? हेमिस्फीयर की वजह से कितना होगा? अर्ध गोले की वजह से कितना होगा? अर्ध गोले की वजह से कितना होगा? ये तो आधा हो जाएगा, अर्ध गोले की वजह से epsilon Q by two epsilon, ठीक है, करेक्ट जवाब हो जाएगा two by Q by two epsilon naught. The inward and outward electric flux for a closed surface, कोई भी क्लोज सरफेस ले लो आप, जैसे मान लिया जाए यही closed surface, inward and outward. Inward कितना है सर? इनवर्ड है eight into ten to the power three, outward कितना है? Four into ten to the power three. Then the total charge inside the phi net जो होता है वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, तो नेट चार्ज क्या हो जाएगा? Phi net into epsilon naught. तो फाई नेट कितना हो गया? फाई, ये फाई है तो फाई नेट जो होगा वो phi two minus phi one होगा। तो फाई टू कितना है? Four into ten to the power three और eight into ten to the power three, तो ये हो जाएगा minus four into ten to the power three, तो ये हो जाएगा minus four epsilon naught into ten to the power three, ये हो जाएगा चार्ज। कुलाम है तो कुलाम कर लो, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
Four into ten to the power minus three, sorry plus three epsilon naught coulomb. Correct answer D वाला ऑप्शन। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। If the electric flux entering and leaving an enclosed surface respectively phi 1 and phi 2 the electric charge, again वही वाला सवाल है, तो phi 2 minus phi 2 minus phi 1 into epsilon naught, तो phi 2 minus phi 1 into epsilon naught. अगला सवाल, consider the charge configuration and the spherical Gaussian surface as shown in the figure. When the calculating the flux of the electric field over the spherical surface, the electric field will be, electric field पूछा है, क्या पूछा गया है? इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा गया है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो सभी चार्ज की वजह से होगा, चाहे वो Q1 हो, Q2 हो, Q3 हो, प्लस हो, माइनस हो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो सभी चार्ज की वजह से होगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो तीसरा हो गया। The electric field near a conducting surface having a uniform surface charge density sigma is given by. Near a conducting surface having a uniform surface charge, uniform surface charge है मान लीजिए ये है, तो यहाँ पे इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो किसके बराबर होगा? सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट के बराबर होगा, मगर सरफेस से कैसा होगा? परपेंडिकुलर, सरफेस से परपेंडिकुलर, तो sigma upon epsilon naught normal to the surface होगा। ये देखिए, electric field intensity at a point in between two parallel sheet, दो पैरेलल सीट है, दो पैरेलल सीट है, ठीक है, एक और बना लेते हैं, दो पैरेलल सीट है with like charges of same surface, like charge है, इस पे भी अगर प्लस है तो इस पे भी प्लस है, या इस पे अगर माइनस है तो इस पे भी माइनस है। डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी इज, अब देखो, तो अगर मैं बोलूं electric field intensity at a point between two parallel, भाई ये दो पैरेलल हैं, इस पे भी प्लस है, इस पे भी प्लस है, और बीच में कोई रखा गया है, तो बीच में अगर कोई चार्ज पा-, अ, अ, बीच में अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी देखनी है तो ये भी रिपेल करेगा, ये भी रिपेल करेगा, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। इसकी वजह से भी सिग्मा बाई एप्सिलॉन होगा, इसकी वजह से भी सिग्मा बाई एप्सिलॉन होगा, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, ये आपस में कैंसिल आउट कर लेंगे, तो करेक्ट क्या हो जाएगा, तो मेरे ख्याल से ये सारे क्वेश्चंस आपके फ़र्स्ट चैप्टर के थे, जो आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए सफिशियंट होंगे। तो ये क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लीजिए, और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें आप, और अगर कोई डाउट वगैरह आए तो आप कमेंट में भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है? तो हमारे चैनल्स के साथ बने रहिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you very much, have a nice day, thank you.